Hello friends, CKD stock market news channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। अब शेयर मार्केट एक दो घंटे ही बचे हैं खुलने के लिए, ओपन हो जाएगा तो डेफिनेटली शेयर मार्केट बिल्कुल नेगेटिव में ही ओपन होगा। आपको यहां से क्या करना चाहिए, बिल्कुल डरना नहीं चाहिए। अगर जो लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो थोड़ा-थोड़ा पैसा हर गिरावट के साथ इन्वेस्टमेंट करते जाइए। क्या होगा शेयर मार्केट में, कब तक गिरेगा शेयर मार्केट, इससे रिलेटेड चलिए कुछ बात करते हैं। आपको पता होगा डेमस्कस में इजराइल ने ईरान के कॉन्सुलेट पे अटैक किया, उसके फेवर में ईरान ने कल आपको पता होगा कि 300 रॉकेट और ड्रोन इजराइल के ऊपर छोड़े, जिसका पूरा सेफ्टी तरीके से सभी को इजराइल ने नेस्त नाबूद कर दिया। उसके बाद कल आपको ये भी पता होगा कि ईरान खुश है कि मेरा बदला पूरा हो गया। ईरान ने अल्टीमेटली ये भी डिक्लेयर कर दिया कि अब मैं लड़ाई नहीं करूँगा, क्योंकि मेरा जो बदला था, जो मुझे करना था वो मैं कर चुका हूँ। ठीक है, अल्टीमेटली अगर जीत बताएं तो किसकी हुई है, हालांकि खुश तो ईरान हो रहा है, लेकिन मैं, मैं ऐसा मान के चलता हूँ पर्सनली यहाँ पर जीत कंप्लीटली हुई है इसराइल की, क्योंकि सिंपल सी बात है कि इसराइल ने ऑलरेडी उनके कॉन्सुलेट पे अटैक भी किया, ख़त्म भी किया लोगों को। इन्होंने सिर्फ बमबारी ऊपर पटाखे, मैं बोलूँगा पटाखे छोड़े, इसराइल ने बस दिवाली की तरह उसको एंजॉय किया, यानी कि ख़त्म भी कर दिया। ठीक, तो अल्टीमेटली जीत तो इसराइल की हुई है। हालांकि इस जो ये 300 बमबारी इन्होंने करी हैं, 300 रॉकेट से ईरान ने, इसके फेवर में इसराइल ने ये बोला है कि हम विद इन 48 आवर्स वापस से इसका रिप्लाई देंगे ईरान को। मेरा मानना है अल्टीमेटली जीत तो इसराइल की हो ही चुकी है, अब रिटेलिएट इसराइल को नहीं करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर अगर ठीक से देखेंगे तो नुकसान ईरान का ही हुआ है, क्योंकि इससे अभी इसराइल को ये पता चल गया है कि उसके ऊपर कहाँ कहाँ से अटैक हो सकता है, कौन कौन सी कंट्री उसके साथ में है। ठीक है, तो डेफिनेटली अब यहाँ से ना इसराइल को अमेरिका की ज़रूरत है, ना ही ईरान को रूस की ज़रूरत है, क्योंकि अगर अमेरिका लड़ाई के बीच में आया तब रूस ईरान के साथ में आएगा, जो कि मुझे नहीं लगता कि अब इसराइल को यूएस की ज़रूरत भी है, वो अकेले रिटेलिएट कर सकता है। पर मैं ऐसा मानता हूँ नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे ग्लोबल इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएंगे और इसराइल की भी हालत ख़राब हो जाएगी। और मैं ऐसा मान के भी चल रहा हूँ कि नहीं होगा, फिर भी विद इन 48 आवर्स अगर कुछ गड़बड़ हुआ तो आपके 48 घंटे कंप्लीट हो रहे हैं यहाँ से सत्रह, सत्रह अप्रैल को। ठीक है, तो आप दिन ध्यान रखिएगा 17 अप्रैल, रामनवमी भी है और शायद उस दिन, ठीक है ना। तो मैं माता रानी से यही कहता हूँ कि भाई लड़ाइयाँ ना हो, शांति बनी रहे, विश्व का कल्याण हो, ठीक है, और संसार में शांति हो। फिर भी अगर 17 अप्रैल को कुछ होता है, कुछ ईरान इजराइल वापस से रिटेलिएट करता है ईरान के ऊपर, तब मार्केट में बहुत बड़ा क्रैश देखने को मिल सकता है। तो कृपया करके सोमवार, मंगलवार और बुधवार को बहुत बल्क में पैसा एक साथ ना उठाएं, बहुत थोड़ा-थोड़ा सा क्वांटिटी डालें। इतना पैसा डाल दें कि अगर 17 तारीख को बाई चांस शेयर मार्केट गिरता भी है तो आपको अफसोस ना हो कि आपके पास पैसा नहीं है। ठीक, बाई चांस इजराइल अगर अटैक नहीं करता है 17 तारीख को, तब आपको ये भी अफसोस ना हो कि मैंने जो सोमवार, मंगलवार और बुधवार को जो मार्केट गिरा उसका बेनिफिट क्यों नहीं लिया, ठीक है। तो एक तरीके से आपको उतना ही पैसा डालना है कि आपकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी ख़राब ना हो, ठीक है। अल्टीमेटली मैं आपको बताऊँ कि अगर 2019 में भी देखो मार्केट गिरा, उसके बाद 2013-14 के आसपास भी मार्केट गिरा, आज से जस्ट आप 10 साल बाद देखेंगे आपको फ़र्क ही नहीं पड़ेगा कि आपने कब पैसा डाला था, गिरावट में पैसा डाला था कि आपने जब मार्केट बुल फेज में था तब पैसा डाला था। अल्टीमेटली लॉन्ग टर्म में सब चीज़ें न्यूट्रलाइज हो जाती हैं, ठीक है। तो आपका पैसा जाना चाहिए, बहुत धीरे धीरे करके इन्वेस्टमेंट करते रहिए। एसआईपी का पेमेंट नहीं किया, एसआईपी को टाइम से कीजिए। जिनके पास पैसा नहीं है वो शांति से बैठ के मज़े लें, जिनके पास पैसा है धीरे धीरे पैसे को डिप्लॉय कीजिए। होप सो कि आपको चीज़ें पता चल गई होंगी। मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट गिरेगा नहीं ज़्यादा, क्योंकि ईरान ने बोल दिया है मेरा बदला पूरा हो गया है, इजराइल ने बोला है कि 48 आवर्स के अंदर अटैक करेंगे। अल्टीमेटली तो इजराइल को ही पता है कि जीत अल्टीमेटली यहाँ पर इजराइल को ही की ही हुई है, क्योंकि इजराइल का अल्टीमेटली कोई नुकसान नहीं हुआ। और ऊपर से देखेंगे तो सामने वाले की औकात का यानी कि ताकत का पता भी चल गया है कि भाई कहाँ कहाँ से अटैक कर सकता है। तो ये बोल सकते हैं अल्टीमेटली इजराइल के लिए कि चारों उंगलियाँ घी में और सर कढ़ाई में, ठीक है। तो आपको डरना नहीं है मार्केट से, क्योंकि बहुत ज़्यादा पैनिक क्रिएट हो रखा होगा मार्केट के अंदर, तो पैनिक की वजह से कुछ भी बेचना नहीं, ठीक है। और ख़रीद सकते हैं तो मौका है भाई, गिरावट में तो सबके पास मौका आता है, तो आपके पास भी मौका आया है, आराम से खरीदिए, ठीक है। और कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में रखिएगा। हर हर महादेव, अयप्पा शरणम, हरि शरणम। आज शाम के वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।